इस, इस मतलब ये उम्मीद है कि इस बार ये नोटिफिकेशन आएँगे। कई जगह से, कई सोर्स से ये चीज कई लोगों ने अलग-अलग तरीके से आप लोगों को बताई है। अब अगर आएगा तो अच्छी बात है। उससे पहले कि आपकी तैयारी जो है वो केवल उसी के लिए नहीं है कि वो आएगा तभी आप तैयारी करें। मैं आपको कुछ जानकारी दे रहा हूं, उस पर ध्यान देना कि आप तैयारी अभी करोगे तभी फायदा है उस नोटिफिकेशन के आने का, क्योंकि तब आपकी तैयारी अच्छे से हो चुकी होगी और तैयारी आपको करनी पड़ेगी, कोई और चॉइस है नहीं अभी से। तो समझिए, सबसे पहले मैं आपको RPF एसआई का 2018 जो आया था उसको लेकर आपको बता देता हूं। जून में आया है ये, जो जून 2018 में इसकी फॉर्म भरे शुरू हुए थे और सितंबर अक्टूबर 2018 में ये हो गया था। तो कितने महीने मिले? जुलाई, अगस्त, सितंबर, दो ढाई तीन महीने आपको मिले। दो ढाई तीन महीने में आप सोच सकते हैं कि कोई तैयारी आपने कैसी होगी, ये आपकी कैसी हो सकती है। तो सबसे पहले जो मैं आपको बता रहा हूं वो RPF एसआई का बता रहा हूं कि इसमें एज, ये सब चीजें आपकी कितनी होती हैं। समझिए सबसे पहले इसमें हालाँकि वैकेंसीज जो उस समय थी, वैकेंसीज में 400-500 ही आती है। देखिए, जो सब इंस्पेक्टर है उसके लिए जो मिनिमम एज थी वो ग्रेजुएट, एक तो आपको ग्रेजुएटेड होना चाहिए और ये कब तक, फॉर्म की लास्ट डेट तक, और जो एज थी वो कम से कम 20 और अधिकतम 25। Sub inspector graduate from a recognise university, कम से कम 20 एज और अधिकतम कितनी थी आपकी, अधिकतम आपकी 25। और जिनका मतलब अभी जिनका रिजल्ट आ चुका होता लास्ट डेट तक, केवल वही एलिजिबल होते। हाइट की बात करेंगे तो मेल की थी 165, यूआर और ओबीसी, जनरल और ओबीसी, एससी एसटी 160 सेंटीमीटर, महिलाओं की एक सौ सत्तावन और एससी एसटी महिलाओं की एक सौ बावन। ठीक है भाई, जो लड़के होते हैं उनके लिए चेस्ट की भी होती है 80 85। ये इनकी कुछ रिक्वायरमेंट्स थी। दौड़ भाग इसमें बाद में है, अलग है। 20 से 25 जो एज है उसमें छूट भी थी एससी एसटी ओबीसी के लिए। चलिए, जो इसका अगर आप पेपर पैटर्न की बात करेंगे तो इसमें 120 क्वेश्चंस का, कुल 120 मार्क्स का 120 क्वेश्चंस का, जिनमें सबसे बड़ी अहम भूमिका जो थी वो अहम भूमिका आपकी, इसमें दो मतलब प्री भी होता है, मेंस भी होता है, उसके बाद में आपका फिजिकल एफिशिएंसी, नापतोल, मेजरमेंट, दौड़ भाग, ये सारी की सारी चीजें आपकी होती हैं। तो याद रखिएगा, सबसे पहले जो आपका सीबीटी है, इसको आप ध्यान दीजिएगा, मतलब एक ही प्री मेंस नहीं, जिसमें सबसे अहम भूमिका जो होती है ये 90 मिनट का होता है और इसमें टोटल क्वेश्चंस जो होते हैं 120, मार्क्स भी 120, जनरल अवेयरनेस जिसमें 50 नंबर की होती है, अर्थमेटिक 35 मतलब मैथ, और जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग जो होती है वो 35 नंबर की। नापतोल का भी मैंने बताया कि एक सौ पैंसठ और एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट, 1600 मीटर 6 मिनट 30 सेकंड में, लॉन्ग जंप 12 फीट, हाई जंप 3 फीट 9 इंच। जो महिलाएं हैं उनके लिए 800 मीटर की दौड़ होती है 4 मिनट में, लॉन्ग जंप 9 फीट और हाई जंप 3 फीट। लड़कों के लिए 1600 मीटर की दौड़ होती है। फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और ये सारी की सारी चीजें। तो मुख्य जो है वो आपका एक तो 20 से 25 एज, जिसमें S C S T OBC को छूट भी है, ईडब्ल्यूएस के लिए कोई एज में छूट नहीं होती। इसी तरह जब आप कांस्टेबल का देखते हो तो आप कांस्टेबल का पाओगे कि उसी समय के लगभग उसी तारीख को कांस्टेबल का भी नोटिफिकेशन आया था। ग्रेजुएशन जो एसआई के लिए होती है ग्रेजुएशन, उस समय के कई स्टूडेंट्स अभी भी पोस्टेड हैं, एक तो बिहार में ही शायद पटना में है। इसकी जो उसकी वैकेंसी तो 500 के करीब थी एसआई के, लेकिन कांस्टेबल की वैकेंसी इसमें लगभग 4000 प्लस थी। इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन होती है वो केवल टेंथ पास होती है। याद रखिएगा RPF में जो कांस्टेबल के लिए आपका क्वालिफिकेशन होती है वो केवल टेंथ पास। ये जो होता है सेकेंडरी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट बोलते हैं इसको, माध्यमिक शिक्षा जिसे मैट्रिक भी कहीं कहीं कहा जाता है और सीधा टेंथ कहा जाता है। इसमें जो एज होती है वो अठारह पच्चीस साल होती है। बाकी S C S T OBC के लिए इसमें भी छूट होती है। RPF कांस्टेबल का ये आपको छोटी छोटी चीजें बतानी थी। हाइट इसमें भी एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तावन होती है, लड़के के लिए एक सौ पैंसठ, लड़कियों के लिए एक सौ सत्तावन। इसका जो जब आप पूरा का पूरा देखोगे, एग्जाम फीस तो वही इसकी जो रेलवे के आजकल हो रही है लगभग पांच सौ रुपए के करीब जनरल की, वो पांच सौ रुपए इसकी भी है। पेपर पैटर्न अगर आप इसका देखोगे RPF एसआई और RPF कांस्टेबल का, तो इसमें भी आपका कोई ज्यादा अंतर नहीं रहता। इसमें भी पहले सीबीटी है, उसके बाद में फिर आपकी नापतोल और ये सब। चलिए इसके सीबीटी की बात करें तो इसमें भी 90 मिनट और वही 120 क्वेश्चन, और सिलेबस वही है कि 50 क्वेश्चंस की इसमें जनरल अवेयरनेस 50 नंबर की, मैथ 35 का, और रीजनिंग आपकी हो जाती है भैया इसमें भी 35 मार्क्स की। इसकी अगर दौड़ भाग की देखोगे तो जहां वहां साढ़े छह मिनट में 1600 मीटर थी एसआई के लिए, यहां पे पांच मिनट पैंतालीस सेकंड लड़कों के लिए, लड़कियों के लिए 800 मीटर तीन मिनट चालीस सेकंड, और लॉन्ग जंप हाई जंप का क्राइटेरिया वही है, लड़कों के लिए 14 फीट चार फीट, लड़कियों के लिए 9 फीट तीन फीट। अब आ जाती है आरआरबी ALP TECHNICIAN. तो जो ALP और TECHNICIAN उसमें अलग-अलग क्वालिफिकेशन है।
अलग अलग पोस्ट की। लेकिन जो एक सबके लिए मेन क्वालिफिकेशन है एज, वो है 18 से 28। याद रखिएगा, मिनिमम 18 साल, मैक्सिमम 28 साल, ये जनरल के लिए एएलपी में एज क्राइटेरिया है। और जो पोस्ट की है तो वो पोस्ट वाइज आपकी कुछ के लिए जैसे टेंथ प्लस आईटीआई, कुछ पोस्ट के लिए इसमें टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए, कुछ के लिए थ्री ईयर वाला तीन साल का डिप्लोमा मान्य रखता है, तीन साल का डिप्लोमा, जिसमें तीन साल का डिप्लोमा मान्य है उसमें आपकी बीटेक की डिग्री भी मान्य होती है, बीटेक की डिग्री भी मान्य होती है। और ट्वेल्थ प्लस दो साल का डिप्लोमा जो होता है कुछ पोस्ट में वो भी मान्य रहता है। लेकिन टेंथ प्लस आईटीआई इसको ध्यान में रखिएगा, जहाँ या टेंथ के बाद में तीन साल का डिप्लोमा या ट्वेल्थ के बाद में दो साल का डिप्लोमा या फिर आपकी डिग्री, तो अलग-अलग जो वैकेंसी होती है उनके लिए अलग-अलग आपके पास इसमें क्वालिफिकेशन मांगते हैं। पेपर पैटर्न जो इसके दो सीबीटी होते हैं, एक सीबीटी वन, एक सीबीटी टू। जो पहला सीबीटी होता है उसमें पिछहत्तर क्वेश्चन आते हैं, टाइम उसमें आपका साठ मिनट होता है। इसमें आपको पूरी की पूरी, जब आप कोई भी आप फॉर्म भरो या मत भरो, अगर आप सोच रहे हो कि मैं इसके लिए तैयारी करूँ तो आपको उसका जो नोटिफिकेशन है वो बहुत ही आराम से उसके नोटिफिकेशन को पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो नोटिफिकेशन है वही आपका सब कुछ तय करता है। जैसे इसका फर्स्ट स्टेज सीबीटी होता है साठ मिनट पिछहत्तर क्वेश्चन, जिसमें आपको एक मिनिमम क्वालिफाई होने के लिए चाहिए चाहिए उस पर भी मेरिट लगती है। पंद्रह गुना सीबीटी टू में बैठते हैं, जितनी वैकेंसी होती है उसका पंद्रह गुना, ठीक है भैया। वही math, reasoning, general science, general awareness. Second stage जो होता है वो इसमें आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स के हिसाब से पंद्रह गुना ये लोग बना बुलाते हैं। उसमें दो घंटे तीस मिनट का टोटल टाइम होता है, पार्ट ए पार्ट बी, और पार्ट ए नब्बे मिनट सौ क्वेश्चंस। इसमें आपका वही मैथ रीजनिंग ये दोबारा से वही पूछा जाता है। इसमें एक सब्जेक्ट जुड़ जाता है basic science and engineering, general awareness. जो पार्ट टू होता है वो साठ मिनट का, और इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं पिछहत्तर। ये केवल क्वालिफाइंग होता है, ये ऑल कैंडिडेट्स के लिए है, इसमें कोई रिलैक्सेशन नहीं होता। इसमें डीजीईटी की वेबसाइट के ट्रेड के इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये जो क्वालिफाइंग होता है पैंतीस परसेंट इसमें लाना क्वालिफाइंग, और साठ मिनट का नंबर ऑफ क्वेश्चंस पिछहत्तर। जबकि जो पहला वाला है जिसमें ये पार्ट ए पार्ट बी कुल मिला के आप इसे देखोगे नब्बे मिनट और साठ मिनट, ये कुल मिला के आपके दो घंटे तीस मिनट हो जाते हैं। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस सौ, उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो रहते पार्ट बी में वो पिछहत्तर रहते, मिनट साठ ही रहती है।
और इसमें अलग अलग फिर मेडिकल जो क्वालिफिकेशन है वो भी आपकी अलग अलग हो जाती है अलग अलग वैकेंसी के लिए, किसी में ए वन, किसी में बी वन, किसी में सी वन, इस प्रकार से। ठीक है भैया, इसमें भी आपका नेगेटिव मार्किंग होती है। तो कहने का अर्थ क्या है कि अगर आप एज देखोगे 18 से 28 ALP TECHNICIAN में आपको इसमें कौन सी पोस्ट के लिए क्या, ये यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जब थोड़ा सा नीचे जाते जाएगी, किसी भी प्रकार की पोस्ट हो उसकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यहाँ पे एक एक चीज इस तरह से लिखी रहती है। तो नोटिफिकेशन आप पुराना पढ़ के भी बहुत सारी चीजों का पता लगा सकते हैं। TECHNICIAN के लिए क्या चाहिए, ALP के लिए क्या चाहिए, जैसे असिस्टेंट लोको पायलट, एक इलेक्ट्रिकल ट्रेड के, एक मैकेनिकल। तो उसमें आपको ये समझना होगा कि कौन-कौन से ट्रेड इसमें चल जाते हैं इलेक्ट्रिकल वाले में। इसी प्रकार आपको मैकेनिकल वाले में, ट्रैक्शन वाले में, मैकेनिकल वाले में, इसमें कौन-कौन से ट्रेड आपके चल जाते हैं, बहुत सारे ट्रेड इसमें होते हैं। तो उसे आप एक बार पढ़ के अपनी डिग्री को मिलाकर कि हाँ मेरे पास ये ट्रेड है या मिलता जुलता है, या गवर्नमेंट इस ट्रेड को भी उस भर्ती में बैठने के लिए मान्य कर रखा है, ये आप इसके लिए नोटिफिकेशन की जानकारी आपको शुरुआत में होनी चाहिए, क्या चीज मांगी है, कब मांगी है, कितने कितने एग्जाम होते हैं, कौन कौन से इसमें पैटर्न होता है और कौन सा क्वालिफाइंग होता है, कौन सा क्वालिफाइंग नहीं होता, पिछले साल क्या कट ऑफ थी। जब इन सारी चीजों के बारे में आप जान लेते हो तब आपको ये पूरा पता चल जाता है आपका लक्ष्य क्या है, कितने मार्क्स लेकर आने हैं, किन किन स्टेजेस से आपको गुजरना है और क्या क्या क्वालिफिकेशन और एज क्राइटेरिया है। तो इन सब चीजों को आप पहले से रखकर चलिए। सारी चीजें आपके लिए प्रीवियस ईयर से अगर आप देखोगे तो हमने Exampur की जो अपनी वेबसाइट है उस पर आपको जैसे ऊपर यहाँ पे प्रीवियस ईयर पीडीएफ है, वहाँ भी प्रीवियस ईयर पीडीएफ है। आप इसमें जाओगे तो अभी हम इसमें डलवाने लगे हैं। जैसे अभी हम लोग एनटीपीसी सीबीटी टू का जो पहले पेपर हुआ था उसका हमने डलवा दिए, और आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको दिखेगा कि आप यहाँ पे लॉगिन करोगे मोबाइल नंबर डाल के, तो ये जितना भी पिछले सीबीटी टू में पेपर हुए थे वो आपको डेट वाइज और शिफ्ट वाइज आप इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे आपको ALP आदि का सबका इसमें डलवा देंगे, ट्रेड आदि के भी आपको।